friends welcome back this is the sixth video of physics chapter two in this video we are going to discuss the topic magnetic field pattern due to straight current carrying conductor or straight current carrying wire तो इसके लिए हम क्या किये है एक चार्ट पे पर लिए और उस cardboard के एक point पर हम hole किये और उसे एक wire insert उसमें कर दिये जैसे माली जी हमारे पास एक चार्ट पेपर है और इस जगह पर हम wire insert करेंगे तो ध्यान दीजिएगा यहां हमारे पास एक चार्ट पेपर था और यह जो pain है ऐसे समझे कि wire उसमें insert किया गया है तो ठीक उसी तरीके से हम यहां इस चार्ट पेपर में wire अंदर में डाले हुए है इस तरह से wire निकला हुआ है बैटरी से connect की है जैसे हम इसको switch on करेंगे तो current flow करना सुरूख करेगा current इस तरह से flow करेगा positive terminal से यह current इस तरह से जाएगा और यह जो chart paper था जिस chart paper के बीच में हम यह hole किये थे और wire insert कि यह wire है और यह hole किया हुआ है तो इस chart paper पर हम iron fillings sprinkle कर दिये हैं जैसे हमारे पास chart paper था इसमें हम hole करके wire insert किये थे यह iron fillings तो iron fillings किया है तो जो लोहा को काटा जाता है तो बहुत पतला पतला powder जो निकलता है आटा के तरह powder जो निकलता है उसी को हम लोग iron fillings कहते हैं ध्यान देजेगा जब लोहा को काटा जाता है तो बहुत पतला पतला iron powder निकलता है उसी को हम लोग iron fillings कहते हैं गवी तो यह आट्न फीलिंग्स हम यहां इस प्रिंगल कर देंगे चीत देंगए तो जैसे हम iron fillings चीतेंगे तो सारी आएटाए ऌन हैस तरह से चारौर बैठ जाय से बैठ जाե और उसका center कहां रहाएगा wire यह wire है यह भी wire का एक piece है जो इस chart paper यानि की cardboard से pass हो रहा था यह हमारा cardboard है उससे pass हो रहा था iron feelings sprinkle करने के बाद यह इस तरह का pattern देखने को मिलेगा कि सभी iron feelings इस तरह से ऐसे ऐसे बैठ गया है मतलब concentric circles बना कर बैठ गया है तो यह रहा pattern अब हम देखेंगे कि इसका direction क्या होगा magnetic field का direction क्या होगा तो उस direction को निकालने के लिए यह term है right hand thumb rule right hand thumb rule और flaming's right hand rule अलग है यह पहला rule है इस chapter में right hand thumb rule कहता है it states that when we hold a straight current carrying conductor in our right hand जैसे यह conductor माल लेते हैं और इसको हम right hand में hold किये है and such that the thumb shows the direction of current मतलब यह माल लेजिए right hand है और यह हम conductor को पक्रिये हुए इस तरह से यह जो thumb है हमारा वो direction of current को सो कर रहा है मतलब current इस तरह से move कर रहा है इस conductor से इस तरह से move कर रहा है current then the curling of our fingers will give the direction of magnetic field तो curling क्या है हमारा curling का मतलब यह जो finger मुड़ा हुआ है चारो fingers जो इस तरह से मुड़े हुए है यह curling of fingers कहला है तो यह curling of fingers क्या देगा direction of magnetic field तो यह finger किधर मुड रहा है इस तरह से direction में इस तरह के direction को क्या कहते है हम लोग anti clockwise तो ध्यान दीजिए उसको समझने के लिए यह clock लिए है और यह जैसे हम यहाँ पर लिख लिए है तो घरी का सुई इस तरह से move करता है इस direction को हम लोग क्या कहेंगे clockwise और अगर हम उल्टा ले लिए तो उसी को anti clockwise कहेंगे मतलब इस direction को anti clockwise कहेंगे तो हम यहाँ पर देखें किया कि यह जो conductor था इस conductor में current उपर के तरफ जा रहा था तो हम माल लिए कि यह wire हमारे हाथ में है और current इस तरह से उपर जा रहा है यह जैसे I का direction है तो यह curling क्या बता है कि इस direction में magnetic field का direction होगा तो यह direction क्या actually यह anti clockwise है ध्यान देजिएगा मतलब घरी के सुई के opposite direction तो हम यहाँ दिखा दिखा दिखेंगे कि यह anti clockwise direction रहा magnetic field का तो right hand thumb rule से क्या पता चलता है direction of magnetic field around a wire और current carrying conductor thank you students for watching this video बहुत important topic है यह